दोस्तो कोई कितना भी बोले सूर्यास्त के बाद आप अपने रसोई घर की ये सफेद चीज भूल कर भी किसी को ना दें। अगर किसी को देना बहुत जरूरी हो तो आप उसे अपने पास से खरीद कर दे देना। लेकिन अपने रसोई घर में से ये सफेद चीज कभी मत देना, नहीं तो इन चीजों के साथ साथ घर की लक्षमी भी हमेशा के लिए चली जाएगी, ये चीजे अगर घर में ही रहे तो अच्छा है। दोस्तो अगर आप अपने जीवन में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा और इस बेल आइकन को जरूर दबाईएगा दोस्तो रुतबा पैसा धन सुक समर्दी, सोना चांदी हीरा मोती सब माता लक्षमी की ही देन है। एक बार इनी जैसी सफेद बस्तू भी कभी किसी को मत देना। अगर हम ये चीजें सूर्यास्त के बाद देते हैं तो लक्षमी माता भी इनी चीजों के साथ दूसरे के घर में चली जाती है। हल्दी भी लक्षमी सरूप मानी गई है और हल्दी भी अगर आप किसी को देते हैं तो घर से लक्षमी चली जाती है। इसलिए ये भूल ये गलती हमें कभी भी नहीं करनी चाहिए। माता लक्षमी का वास होता है। ये लक्षमी के सरूप है। दोस्तों शास्त्रों के अनुसार बताया जाता है कि अगर घर के किसी बड़े व्यक्ति ने पतनी के पास अगर कुछ धन बगैरा संभाल कर रखने को दिया है। जिसे आपने अपनी तिजोरी में कुछ धन जमा करक घर की लक्षमी के पास अगर लक्षमी जोड कर रखते हैं तो आपके घर में भी सदैब के लिए बरक का थमेशा होती रहेगी। दोस्तों इसलिए बो लक्षमी कभी भी उधार में ना दें। हमारी माताएं बहने भाई बहन घर की बहु को धन देने के बाद उसका सही उप प्योग करें जिस घर की बहु धन को सदैब जोडती है तो माता लक्षमी उसकी जोली में उसके हातों में दोनों हातों से धन की बर्षा करती है। ऐसी बहु ऐसी महिला लकी होती है। दोस्तों शास्तरों के अनुसार कहा गया है जो ज़ाडु हम अपने घर में लगाते हैं ज़ाडु कभी भी दूसरे को नहीं देना चाहिए। अगर पुराना हो गया हो तो आप किसी नदी में प्रभावित कर दें। ज़ाडु को लक्षमी सरूपा माना गया है। लक्षमी पूजा के दिन आप सभी ने लक्षमी पूजा के साथ में ज़ाडु पूजा जरूर की होगी आपको बता दे हमारे हिंदू परंपरा में हमारे शास्तर में बताया गया है जालू लक्षमी किस सरूप है इसलिए हमारे बुझुर्ग माताएं बुझुर्ग लोग कहते हैं कि अगर जालू को पैर लग जाए तो तुरंट छमा मांग लें घर की जालू किसी को देना दोस्तों जानकारी पसंद आये तो सब्सक्राइब जरूर करें और साथ में इस बेल आइकन को जरूर दबाईएगा